तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel success tuition cksir में। मैं हूं चंद्रफूल सर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं क्लास बारहवीं का बहुत ही वीवीआई प्रश्न जो कि हिंदी विषय से लेकर के आए हैं। दोस्तों ये सीधे आपको बोर्ड से लड़ेगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि मैं जितना भी वीडियो अपलोड करूं आप तक सबसे पहले पहुंचे और वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या कहता है। फर्स्ट प्रश्न कह रहा है, कहता है कि भूषण की कविता है, यानी कि भूषण की कविता है। तो दोस्तों भूषण की कविता ए है, यानी कि कवित, यानी कि दोस्तों जिसका ऑप्शन ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली दोस्तों आप लोग को ए पे टिक आउट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि कमल का पर्यायवाची शब्द क्या है। कमल का पर्यायवाची शब्द है, यानी कि कमल का पर्यायवाची शब्द सरोज होता है दोस्तों, यानी कि जो आपका ये ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों सिंपली यहाँ पे टिक आउट कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। मैं सारे ऑप्शन नहीं पढ़ रहा हूँ क्योंकि समय ज़्यादा लग जाएगा, इसीलिए मैं सारे ऑप्शन नहीं पढ़ रहा हूँ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न दोस्तों कह रहा है कि चतुर्भुज कौन सा समास है। दोस्तों चतुर्भुज जो है बहुव्रीहि समास है। सिंपली दोस्तों आपको बी पे टिक आउट करना है। चतुर्भुज जो है बहुव्रीहि समास है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखते हैं कि अगला जो प्रश्न क्या कह रहा है चौथा। तो चौथा प्रश्न कह रहा है कि मालिक मोहम्मद जायसी कैसी कवि हैं। मालिक सॉरी मलिक मोहम्मद जायसी कैसी कवि हैं। तो दोस्तों यह है प्रेम मार्गी, यानी कि ये आपका ऑप्शन ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आपको दोस्तों ए पे टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न कहता है, पांचवा कहता है कि भगत सिंह के पिता और चाचा किसके सहयोगी थे। दोस्तों भगत सिंह के जो थे, भगत सिंह के पिता और चाचा सहयोगी थे लाला लाजपत राय के, यानी कि दोस्तों आपका जो ऑप्शन सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली दोस्तों आप सी पे टिक आउट कर लेंगे, लाला लाजपत राय, यानी कि सी जो इसका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखते हैं पाँच छठा प्रश्न क्या कर रहा है। छठा प्रश्न कर रहा है कि कायर की विलोम क्या है। दोस्तों कायर का विलोम क्या है। तो कायर माने होता है दोस्तों डरपोक, यानी कि डरने वाला, और इसका जो विलोम हो जाएगा शक्तिशाली हो जाएगा, यानी कि बी जो आपका ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते। तो दोस्तों नेक्स्ट जो प्रश्न कर रहा है, देखिए कह रहा है कि चिड़ी मार कौन सा समास है। दोस्तों चिड़ी मार कौन सा समास है। तो ये जो है तत्पुरुष समास है, यानी कि इससे आपका बिल्कुल आंसर सही हो जाएगा दोस्तों, यह तत्पुरुष समास है, चिड़ी मार तत्पुरुष समास है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। तो आठवां प्रश्न देखिए क्या कह रहा है सुंदर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? यानी सुंदर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो दोस्तों सुंदर का पर्यायवाची शब्द मनोहर होता है, यानी कि सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सिंपली दोस्तों सी पे टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों नाइन प्रश्न कहता है कि राजेंद्र का संधि विच्छेद क्या है, यानी कि राजेंद्र का संधि विच्छेद है। तो दोस्तों राजेंद्र का संधि विच्छेद जो है राज जोड़ इंद्र, यानी कि आपका जो ऑप्शन ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आपको ये पे टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला जो प्रश्न है क्या कह रहा है। तो दसवां प्रश्न कहता है कि जो बहुत बोलता है उसे एक शब्द में क्या कहता है, यानी कि दोस्तों यानी कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बिनना है। तो कह रहा है कि जो बहुत बोलता है उसे एक शब्द में क्या कहा जाता है? दोस्तों उसे एक शब्द में वाचाल कहा जाता है, जो बहुत बोलता है, यानी कि जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आपको ये पे टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। ये सब दोस्तों जितना भी मैं बता रहा हूँ सब वी प्रश्न है। दोस्तों आप इसे हमेशा याद रखेंगे और दो से तीन बार ज़रूर इस वीडियो को देख लीजिए, जिससे कि आपको हमेशा हमेशा के लिए याद रहे, ताकि आपको एग्जाम में ज़रा सा भी दिक्कत न हो। चलिए दोस्तों अब ग्यारह प्रश्न कहता है कि आजन्म कौन सा समास है? आजन्म जो है कौन सा समास है? तो यह है अव्ययी भाव समास, यानी कि आपका जो ए ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। सिंपली आपको ये पे टिक आउट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए बारह प्रश्न कहता है सिपाही की माँ निम्नांकित में से कौन है? इसमें कहता है कि सिपाही की माँ निम्नांकित में से कौन है? तो दोस्तों वो जो है विष्णु है, विष्णु, यानी आपका जो ऑप्शन बी है बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। शिवानी की माँ क्या है? विष्णु है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए कहता है तेरह प्रश्न, तेरह प्रश्न कहता है कि तिरछी के रचनाकार कौन है? तिरछी के रचनाकार कौन है? तो आपको पता होना चाहिए कि तिरछी का जो रचनाकार है वह है उदय प्रकाश, यानी कि डी आपका जो ऑप्शन है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आपको डी पे टिक आउट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। चौदह प्रश्न का रहा है कि चक्रपाणि कौन सा समास है? चक्रपाणि कौन सा समास है? तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि चक्रपाणि जो है तत्पुरुष समास है। दोस्तों चक्रपाणि जो है तत्पुरुष समास, यानी कि सी दोस्तों आपका जो आंसर है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपली आपको सी पे टिक आउट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। पंद्रह प्रश्न कहता है पंद्रह प्रश्न दोस्तों कह रहा है यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। कहता है पंद्रह जो है कि प्रतिनिधि में कौन सा समास सॉरी उपसर्ग है? प्रतिनिधि में कौन सा उपसर्ग है? तो दोस्तों उपसर्ग जो होता है आपको पता हो पता होना चाहिए कि जो उपसर्ग जो होता है दोस्तों पहले लगता है और प्रत्यय जो होता है बाद में लगता है। तो यहाँ पे उपसर्ग कह रहा है और उपसर्ग पहले लगता है, यानी कि प्रतिनिधि में हो जाएगा प्रति, यानी कि दोस्तों आपका जो ऑप्शन ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रति हो जाएगा, यानी कि यह सिंपली दोस्तों आपको टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो सोलह प्रश्न कह रहा है कि हाथ पैर कौन सा समास है? दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हाथ पैर, माता पिता है ना, इस तरह का बीच में यदि कहीं पे हाइफन मिलता है तो जो हाइफन वाला जो होता है शब्द वो क्या होते हैं? वो होते हैं द्वंद्व समास। तो सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, बी पे टिक आउट कर लेना है, यानी कि बी जो आपका ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा। भाई बहन, माता पिता, ये सब जितने भी हैं दोस्तों ये सब द्वंद्व समास होते हैं। इसको याद करने का सरल तरीका है कि बीच में यदि हाइफन वाले मिले तो वही होता है द्वंद्व समास। चलिए दोस्तों सत्रह प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। सत्रह प्रश्न कर रहा है कि दाने दाने को तरसाना, क्या कहता है कि दाने दाने को तरसना कहता है मुहावरे का अर्थ है। यानी दोस्तों दाने दाने को तरसना मुहावरे का अर्थ है। आप लोग कभी सुनेंगे कि दाने दाने के लिए मैं तुझे तरसा दूंगा, यानी कि दोस्तों इसका जो ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ए हो जाएगा, यानी कि भूखमरी की स्थिति। दोस्तों आपका जो ऑप्शन ए है बिल्कुल सही होगा, सिंपली आपको ए पे टिक आउट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं कि जो अगला प्रश्न। तो चलिए दोस्तों अठारह प्रश्न कह रहा है कि फणीश्वर फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है। फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है, इनमें से कौन रचना है फणीश्वर नाथ रेणु की? तो दोस्तों ये मैला आंचल जो है फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा लिखा गया है, यानी कि ये आपका जो ऑप्शन ए है बिल्कुल सही जगह। सिंपली दोस्तों आप ए पे टिक आउट कर लेंगे। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न कहता है उन्नीस कि आस्तिक का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? आर आस्तिक का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो दोस्तों आस्तिक का होता है क्या? नास्तिक, यानी कि आपका जो ऑप्शन बी है बिल्कुल सही जगह, सिंपली आपको बी पे टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए बीस जो प्रश्न कह रहा है, बीस प्रश्न कहता है कि रघुवीर सहाय ने किस विषय से एमए किया? रघुवीर सहाय जो थे किस विषय से एमए किया? दोस्तों रघुवीर सहाय जो थे आपको पता होना चाहिए कि वो अंग्रेजी से एमए किए थे, यानी कि दोस्तों इसका जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा इस तो दोस्तों आंसर बी पे सिंपली आपको टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। इक्कीस प्रश्न कहता है किस कवि का मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र है? बहुत ही वी प्रश्न है दोस्तों। कहता है कि किस कवि का मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र है? तो दोस्तों ये जो है आपको पता होना चाहिए कि नागार्जुन जो कवि हैं उन्हीं का नाम जो है मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र है। सिंपली दोस्तों आपको बी पे टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं कि अगला जो प्रश्न है क्या कह रहा है। बाईस प्रश्न कह रहा है कि छात्रों के रहने का स्थान क्या कहलाता है? छात्रों के रहने का स्थान कहलाता है। तो दोस्तों छात्रों के रहने का स्थान जो कहलाता है छात्रावास, यानी कि जो आपका ऑप्शन ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। छात्रों के रहने के आवास को क्या कहते हैं? छात्रावास। चलिए दोस्तों तेईस प्रश्न हम लोग भी देख लेते हैं। तो तेईस प्रश्न कह रहा है कि किस रचनाकार की पंक्तियां हैं नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। बहुत दोस्तों भी भी आई प्रश्न है, यानी किस रचनाकार की पंक्तियां हैं कि नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। तो दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए कि रामधारी सिंह दिनकर का है। दोस्तों सिंपली आपको डी पे टिक आउट कर लेना है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न कह रहा है चौबीस कि तपोबल का संधि विच्छेद क्या होगा, यानी कि तपोबल का संधि विच्छेद क्या है। तो दोस्तों तपोबल का संधि विच्छेद है तपह जोड़ बल, यानी कि जो आपका ऑप्शन ए है बिल्कुल सही जगह, सिंपली आपको ये पे टिक आउट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको हम लोग बात कर लेते हैं। तो पच्चीस प्रश्न कहता है कि उपवन में कौन सा उपसर्ग है। दोस्तों उपसर्ग पहले लगता है, प्रत्यय बाद में लगता है। तो उपवन कह रहा है, तो दोस्तों उपवन में जो है उप जो है उपसर्ग है, यानी कि उप उपसर्ग लगा, इसका जो ऑप्शन बी है बिल्कुल सही होगा। सिंपली दोस्तों बी आपको सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना है और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जो कि पच्चीस तो आज तक हो गया, पच्चीस तक। अगले वीडियो में छब्बीस से लेके आएंगे दोस्तों, यानी कि जो एक सेट का जो होगा पचास ऑब्जेक्टिव प्रश्न होंगे। और एक पहला जो वीडियो ये भाग वन है, इसमें पच्चीस क्वेश्चन को मैंने बताया, और जो अगला जो लेकर के आऊँगा छब्बीस से लेकर के आऊँगा दोस्तों। यदि फिर से मैं आपको इलाज दिलाना चाहूँगा, याद दिलाना चाहूँगा कि दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि मैं अगला वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और आप सबसे पहले देखें। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। तो जय हिंद, वंदे मातरम।